24 सीटों पर बिहार विधान परिषद का चुनाव होना है, जिसको लेकर कल ही एनडीए ने देर शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सीटों का बंटवारा कर दिया है, जिसमें एनडीए के जो घटक दल हैं, हम या फिर VIP पार्टी, उन्हें एक भी सीटें नहीं दी गई है। इस पर VIP पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और बिहार सरकार में जो मंत्री हैं मुकेश सहनी, उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है। मुकेश सहनी ने स्पष्ट कहा है कि ईमानदारी से वो काम करते हैं, आज वो एनडीए में हैं, लेकिन कल रहेंगे या नहीं यह पता नहीं। दरअसल मुकेश सहनी ने यह बातें इसलिए कही है क्योंकि जो सीट शेयरिंग हुई है उसमें VIP पार्टी को एक भी सीटें नहीं मिली है, जिससे मुकेश सहनी काफ़ी दुखी हैं। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि उन्हें बार बार अपमानित करने का काम किया जा रहा है। हर व्यक्ति की एक सीमा होती है, यदि वो सीमा समाप्त हो जाए तो उसके बाद वो कोई भी फैसला ले सकता है। क्या कुछ कहा है VIP पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी ने, पहले आप ये सुनें।
Jharkhand लड़ाई लड़ते लड़ते दिल्ली तक पहुंचेंगे और जो हमारी मुख्य लड़ाई है निषाद को आरक्षण, वो आज हो या कल हो या परसों, हम दिल्ली से लेकर रहेंगे। चाहे वो सरकार के सहयोग से ले ले या ये सरकार को बदल के ले ले, लेकिन ले के रहेंगे।
वर्तमान सरकार पे भी कुछ खतरा है आपके जो समर्थन दिए हैं आपने उस पे भी कुछ
हम्म। नहीं, उस पर तो मैं बोला ना, ईमानदारी सभी हैं और ईमानदारी कब तक रहेंगे, आज हैं, अब कल का तो हम भी नहीं कह सकते। लोग हजारों सुइया अगर भोगते रहे, हजारों तरह से परेशान करते रहे,
बीच में भी आप पैर खींच लेंगे।
देखिए क्या होता है। अभी देखिए, एक किसी व्यक्ति को अपमान करने का भी एक सीमा होगा। आज एक हिसाब से तो हमारे साथ अपमान कर रहा है, हमारे समाज को अपमान कर रहा है, मांझी जी को अपमान कर रहा है। ये सब अपमान सहने का भी एक सीमा होता है हर इंसान का, और सीमा जब खत्म हो जाएगा तो कुछ भी होगा। अभी हमें लगता है कि सीमा में है लोग, ठीक है, और सीमा हम तो कहेंगे कि ऐसे साथी सबको सीमा खत्म मत कीजिए।
बहुत शुक्रिया।
तो आपने सुना, VIP पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार सरकार में मंत्री मुकेश सहनी ने स्पष्ट कह दिया है कि बार बार एनडीए में उन्हें अपमानित किया जा रहा है, इसलिए आज वो एनडीए में हैं लेकिन कल रहेंगे या नहीं इसकी कोई जानकारी नहीं। कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि उन्हें विधान परिषद के चुनाव में एक भी सीटें नहीं मिली, इसी वजह से वो आहत हैं और उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि हर व्यक्ति की एक सीमा होती है, जब सीमा खत्म हो जाती है तो वो व्यक्ति कोई भी फैसला ले सकता है और जिसका खामियाजा एनडीए को भी भुगतना पड़ सकता है। वहीं उन्होंने एक बड़ी बात कही है, निषाद समाज को लेकर वो लगातार आरक्षण की मांग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिहार Jharkhand में वो राजनीति कर रहे हैं, धीरे धीरे उत्तर प्रदेश से राजनीति करते करते दिल्ली तक पहुंचेंगे और दिल्ली सरकार यानी कि केंद्र सरकार से वो आरक्षण की मांग को लेकर रहेंगे। सरकार अगर सहयोग करती है तो बेहतर है, अन्यथा वो सरकार को बदल कर आरक्षण लेकर रहेंगे। प्रणव राज, न्यूज़ 22 को पटना।